नमस्कार, फर्स्ट बिहार झारखंड देख रहे हैं आप। मेरा नाम अश्मित है। आपको बताएँ कि पूरे देश में लॉकडाउन है और इस लॉकडाउन में कहीं ना कहीं लोगों को काफ़ी समय मिला है। जी हाँ, आपको बताएँ इसी का नतीजा है कि लोग अपने घरों में इस लॉकडाउन का पूरी तरह से आनंद उठाते नजर आ रहे हैं। कई तस्वीरें निकल के आई है। आपको बताएँ कहीं लोग एक से एक घरों में रह करके व्यंजन बना रहे हैं और उसका मनोरंजन उठा रहे हैं, तो कहीं दूसरी तरफ लोग अपने घरों को कोरोना प्रूफ लगाने में पूरी तरह से जुटे हुए हैं। एक तस्वीर और निकल के आई है Patna से। आपको बताएँ कि एक छात्र जिनका नाम अश्वनी आनंद है, उन्होंने एक पेंटिंग बनाया है। ऐसे तो अमूमन वह कई पेंटिंग बनाते हैं, लेकिन फिलहाल उन्होंने जो पेंटिंग बनाया है उसका उन्होंने नाम दिया है baby born on the road. जी हाँ, क्या कुछ है इस पेंटिंग में आपको हम बताते हैं। आपको जिस तरह से पता होगा कि अभी प्रवासी मजदूरों का घर लौटने का सिलसिला लगातार जारी है। ऐसे में एक महिला मजदूर ने एक बच्चे को सड़क पे ही जन्म दिया। उसके बाद से वहाँ जो सहयोगी महिला कर्मी थी, जो पुलिस महिला कर्मी थी, उन्होंने उनका काफ़ी सहयोग किया। तो इसी पे उन्होंने एक पेंटिंग बनाया है जिससे वो देश को, लोगों को, देश के लोगों को, समाज को जागरूक कर रहे हैं। ऐसे तो कई पेंटिंग वो बनाते नज़र आते हैं, क्योंकि आपको बताएँ कि अश्वनी आनंद Patna यूनिवर्सिटी के आर्ट्स एंड क्राफ्ट कॉलेज के स्टूडेंट हैं और लगातार वो इस तरह की पेंटिंग बनाते रहते हैं और लोगों को जागरूक कर रहे हैं। हाल में ही उन्होंने एक पेंटिंग और बनाया है जिसमें उन्होंने कोरोना वॉरियर्स को दिखाया है किस तरह से लोग इस पूरे लॉकडाउन के अंदर लोगों की सेवा में पूरी तरह से जुटे हुए हैं। हम बात कर रहे हैं उन डॉक्टर्स की, उन नर्सेस नर्सेस की, उन पुलिस वालों की जो इस खतरनाक वायरस के कारण सड़क पर पूरी तरह से मुस्तैद है और लोगों को जागरूक करने में जुटे हुए हैं। हाल ही में उन लोगों के ऊपर फूल बरसाया गया, उन्हें सम्मान दिया गया, उनकी भी पेंटिंग वो बनाए हैं। ये तस्वीरें देखिए और क्या कुछ कह रहे हैं अश्वनी आनंद, ये भी सुनिए।
नाम अश्वनी आनंद है, कला एवं शिल्प महाविद्यालय Patna का स्टूडेंट हूँ। जैसा कि आप सभी अभी जान रहे हैं कि ये अभी वायरस का दौर चल रहा है और इस वायरस से हमें डट के मुकाबला करनी है। मैं अभी तत्कालिक के माहौल पे संवेदित होकर बहुत सारी पेंटिंग्स बनाया हूँ और लोगों को जागरूक कर रहा हूँ। मेरी एक पेंटिंग है जिसका मैं टाइटल दिया हूँ baby born on the road. में दो पुलिसकर्मी को दर्शाया है, जिसमें ये महिला पुलिस कांस्टेबल है और वो अपने हाथों से ये पर्दा पकड़े हुई है और दूसरे हाथों से वो ये टोपी अपने टोपी को ऊपर ये किए हुई है। अर्थात मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इसके इस पर्दे के पीछे डिलीवरी हो रही है सुरक्षित तरीके से रोड पे और ये उनके छत्र छाया में हो रही है, जिसके लिए मैंने इस टोपी का मैंने यूज़ किया है इसके देख रेख के लिए। तो अभी के समय में किस प्रकार पुलिस काम कर रही है और ये रियल घटना पे आधारित है। मैं इससे प्रेरित होकर इस पेंटिंग को बनाया है। इन सभी पुलिसकर्मियों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने ये ऑन रोड सुरक्षित डिलीवरी करवाई। ये बहुत बड़ी बात होती है और इन्हें सुरक्षित रखे। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आप सभी से निवेदन है कि आप सब इन कोरोना वॉरियर्स, पुलिसकर्मी, डॉक्टर, सफाई कर्मी का सम्मान करें। धन्यवाद।
बिहार के आधुनिक अस्पतालों में से एक NSMCH multi speciality 350 bedded hospital, अनुभवी डॉक्टर एवं ट्रेंड पैरामेडिकल स्टाफ, विश्व स्तरीय सुविधाओं के साथ अत्याधुनिक ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू, एनआईसीयू, निशुल्क ओपीडी परामर्श, 24 घंटे इमरजेंसी सर्विसेज और जटिल गर्भावस्था का इलाज। Netaji Subhash medical college and hospital, Amhara, Bihta, Patna.